आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। क्या मार्केट यहां से गिरने की कोशिश कर सकता है? आखिर क्यों कह रहे हैं, आइए विश्लेषण करते हैं। देखिए, स्टॉक एक्सचेंज कंटिन्यूअसली एक डायरेक्शन में नहीं चल सकता है, ना ही कंटिन्यूअसली ऊपर जा सकता है और ना ही कंटिन्यूअसली नीचे आ सकता है। अभी की जो लेटेस्ट खबर है, करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसको सीएडी भी कहते हैं, बढ़ता जा रहा है, पिछले नौ साल के हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गया है। तो करंट अकाउंट डेफिसिट की दो पैरामीटर होते हैं, सबसे पहला एक्सपोर्ट, दूसरा इंपोर्ट। दोनों को जोड़ दिया जाता है तो जो नेट अगर प्लस बने तो सरप्लस हो जाता है करंट अकाउंट में, और अगर माइनस रहे तो वो डेफिसिट कहलाता है। अगर हमारा एक्सपोर्ट, जिसको हम नेगेटिव करते हैं, वो ज़्यादा है, जिसको हम पॉजिटिव कहते हैं, वो अगर ज़्यादा है तो हमारे पास सरप्लस रहेगा। अगर हम इंपोर्ट, जिसको हम माइनस करते हैं, वो अगर ज़्यादा है तो हमारा डेफिसिट रहेगा। तो हमारा इंपोर्ट बढ़ता जा रहा है, पिछले नौ साल के हाईएस्ट लेवल का इंपोर्ट डेफिसिट बन गया है। प्राइमरी रीजन यूक्रेन क्राइसिस की वजह से तेल के भाव बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। देखिए, पैंसठ रुपए कहीं एवरेज हुआ करता था तेल, अब यहां इस क्वार्टर में सौ रुपए का, सौ डॉलर का एवरेज बना रखा है यहां पर। ये बढ़ने का प्राइमरी रीजन और भी ज़्यादा है, तिरपन प्रतिशत के आसपास ऑयल बढ़ गया है और ऑयल हम काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से मार्केट थोड़ा सा नर्वस है यहाँ पर। अब इतना तगड़ा अकाउंट में अगर है तो देखिए डेफिसिट इसकी वजह से तेईस बिलियन के आसपास है। जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का करीब करीब दो दशमलव सात प्रतिशत हिस्सा हमारा डेफिसिट है, तो काफ़ी हैवी क्वांटिटी है, थोड़ा सावधान रहिएगा मार्केट में। ये नौ साल का हाई होना, इससे पहले जो हाई था वो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बारह में था, उस टाइम पर इकतीस बिलियन का था। तो थोड़ा संभल के काम कीजिएगा, ये आपको समझाने की कोशिश करना है यहाँ पर। और दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो कि हायर ऑयल प्राइस की वजह से हमारा जो है एक्सपोर्ट तो उतना ही रहा है, पर इंपोर्ट बढ़ता जा रहा है। साथ साथ में और coal, natural gas, edible oils and gold और अदर मेटल सेक्टर्स की वजह से इसमें डेफिसिट तेजी से बढ़ रहा है। ये चैलेंज है हमारे हिसाब से। अब जीएसटी भी बहुत अच्छा है, तो दूसरी खबर पॉजिटिव यह है कि जीएसटी हमारा पिछले सारे क्वार्टर्स का सबसे ज्यादा से सब महीनों का सबसे ज्यादा जीएसटी आया है। तो दोनों की समीक्षा करें कि क्या होना चाहिए, इसकी कुछ हम विश्लेषण करेंगे। जीएसटी को अगर देखें तो एक दशमलव चार लाख करोड़ जीएसटी आया है, जो कि छह दशमलव आठ प्रतिशत ज्यादा है पिछले महीने से। यहां पर सेंटर का जीएसटी पच्चीस, स्टेट का जीएसटी बत्तीस और इंटीग्रेटेड जीएसटी चौहत्तर करोड़ के अप्रॉक्सीमेटली है यहां पर। तो आइए जरा चलकर देखते हैं क्या हमारी मार्केट सिचुएशन बन रही है। आज मार्केट काफी तेजा ऊपर चढ़ा है, करीब करीब दो सौ पॉइंट ऊपर चढ़कर Nifty ने कारोबार किया है सत्रह हजार छह सौ सत्तर के आसपास। और यहां पर अगर हम कुछ स्टॉक्स लेके आए आपके लिए, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा इस बात को, तो मेटल सेक्टर एक की सेक्टर होता है जो इकोनॉमिक कंडीशन बताता है। अगर टाटा स्टील को देखा जाए, मेटल स्टॉक का दिग्गज है। देखिए इसका बावन वीक हाई है पंद्रह हजार सॉरी पंद्रह सौ के आसपास। अभी ये 1310 के आसपास कारोबार कर रहा है और यहां पर इसका लो था 790। तो ये 52 वीक हाई के पास नहीं है अपना, तो समझिए मेटल अभी यहां पर पूरी तरह से इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, कुछ रीजन होगा जिसकी वजह से पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। दूसरा stock JSW steel, steel sector का है और ये तो एक्चुअली अपने 52 वीक लो के पास है। देखिए 283 कंपेयर टू जो इसका भाव है 285, जो इसका हाई बना था 299 के आसपास, तो काफी नैरो रेंज में काम किया है, बट ये अपने 52 वीक लो के पास है यहां पर। और अगर हम बात करें तीसरा स्टॉक जो कि फार्मा सेक्टर का है, doctor Reddy lab. Doctor Reddy labs भी अपने ये ऑलमोस्ट लो लेवल पर है, 4200 के आसपास ट्रेड कर रहा है, जो इसका लो है 3600 के आसपास और जो हाई है 5600 के आसपास। तो ये तीनों स्टॉक जो एक आपको एक तरह से मेटल सेक्टर और फार्मा सेक्टर का इंडिकेशन बताते हैं, अभी यहां पर इनमें सेलिंग ज्यादा है, बाइंग कम है, इवन दो Nifty काफी हाई लेवल पर है। तो थोड़ा संभल के काम कीजिएगा। साथ साथ में अगर Nifty का व्यू देखें तो देखिए जब से हमारा कोरोना इंपैक्ट आया था तो 7700 से बढ़कर ये ऑलमोस्ट डबल हो गया है, 18,600 तक पहुंच गया था। अब पिछले 5-6 दिनों से काफी स्ट्रगल कर रहा है ये। देखिए यहां पर अगर आप अक्टूबर, ये वीकली चार्ट पर दिखा रहे हैं, पिछले अक्टूबर के बाद से इसने कभी भी, नवंबर के बाद से कभी भी इसने हाई नहीं बनाया अपना। यहां पर 18 अक्टूबर को जो हाई बनाया था उसके बाद एक और लो बना, फिर यहां पर लो बना। अब इंटरेस्टिंग रहेगा आगे की क्या प्रक्रिया होगी इस हफ्ते। अगर ये इसने इसको ब्रेक करा तो ऊपर जाएगा, अगर यहां से नीचे जाने लगा और इसने 15,700 का लेवल ब्रेक किया तो हो सकता है हम बियर फेज में एंटर कर जाएं। तो थोड़ा सावधान होकर काम कीजिए, अपने इंश्योरेंस कीजिए पोर्टफोलियो को। चाहे तो हमारे साथ आप 299 का एडवांस पैकेज ले सकते हैं, जिसमें हम आपके पोर्टफोलियो को हैंड होल्ड कर कर मैनेज करने की हेल्प करेंगे। जो जो हम करते हैं आप उसकी तरफ फॉलो कर सकते हैं Nifty के ट्रेडिंग ऑप्शन के लिए भी। Please consult your financial adviser. Training के लिए आप चाहें तो मेल ड्रॉप करेंगे। जय हिंद।